Java is a programming language as well as a platform. दोनों चीज़ों को मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। इस पर फीचर्स की बात करें तो क्या है, Java एक हाई लेवल लैंग्वेज है, रोबस्ट है, Object-Oriented है एंड सिक्योर programming language है। तो इसके फीचर्स हैं, Java is a high level, robust, object oriented and secure programming language. इसकी हिस्ट्री की बात करें कि किसने डेवलप किया, कब डेवलप हुआ, तो Java को डेवलप किया था Sun Microsystems ने, जो कि एक अब हम देखते हैं कि Sun Microsystems सब्सिडरी है ओरेकल का, ठीक है, ओरेकल का सब्सिडरी है। और Java सबसे पहले कब आया था? 1995 में। Sun Microsystems ने 1995 में Java को डेवलप किया था। इसके डेवलपर कौन थे? James Gosling, who is also known as the father of Java। ठीक है, Java से पहले जब Java इसको नाम दिया गया, ये एक्चुअली जो मैं बता रहा हूँ ये हिस्ट्री है, है ना, Java नाम कैसे पड़ा, कब डेवलप हुआ, किसने डेवलप किया। तो Java नाम रखने से पहले हम क्या लाइफ में देखते हैं ना, किसी भी चीज़ को अगर कोई कंपनी स्टार्ट कर रहा है तो एक बार में ज़रूरी नहीं वो कंपनी का नाम को फाइनल कर ले कि हाँ यही हमारे नाम। कई चीज़ें होती हैं, वो कई रिसर्च करता है और देखता है। आजकल तो सोशल मीडिया का ज़माना है, कम टाइम में रिसर्च हो जाता है, देख लेता है कि इस नाम से ऑलरेडी किसी ने और तो सेटअप नहीं कर रखी कंपनी, किसी का कॉपीराइट तो नहीं है, किसी का ट्रेडमार्क तो नहीं है। और पहले क्या होता था कि ऐसा नहीं होता था, इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। कोई अगर कंपनी ओपन करने जा रहा है, कॉपीराइट कराना चाहता है, तो उसको पब्लिश करते थे और पब्लिश करने के बाद लोगों के पास सर्कुलेट होता था, देखते थे, किसी को ऑब्जेक्शन होता था तो वो लिखता था कि उसे ऑब्जेक्शन है, क्योंकि वो सेम उससे रिलेटेड या वो सेम नाम से वो ऑलरेडी उसके पास कोई कंपनी है या कॉपीराइटेड है। तो Java जब नाम दिया गया उससे पहले इसका Java का नाम था ओएक। ओएक क्या है? ओएक एक ट्री होता है। आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे, ओक नाम का एक ट्री है, ठीक है, और उस नाम पे इसको उसका बैकग्राउंड देखते हुए जो भी होगी कहानी उस पर रखा गया था नाम ओक। बट एक ऑलरेडी ओक एक रजिस्टर्ड कंपनी थी, इसलिए जेम्स गोसलिंग और उनकी टीम ने इसका नाम ओक से चेंज करके Java कर दिया, ठीक है।
अब ये तो हुई Java as a programming language, ये हमने बात किया Java as a programming language. अब ये प्लेटफॉर्म कैसे है Java? कोई भी हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर एनवायरनमेंट जो होता है उसे हम प्लेटफॉर्म कहते हैं, ठीक है। कोई भी हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर जो एक एनवायरनमेंट प्रोग्राम प्रोवाइड करता है किसी प्रोग्राम को रन करने के लिए, उसे हम प्लेटफॉर्म बोलते हैं। तो क्योंकि Java जो है एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है JRE, that is Java run time environment, और एक API भी प्रोवाइड करता है, इसलिए इसे हम बोलते हैं कि ये Java programming language होने के साथ साथ एक प्लेटफॉर्म भी है। क्लियर है? कोई डाउट है यहाँ तक?
नहीं सर।
अब Java में जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं तो किसी भी प्रोग्रामिंग को करने के लिए उसका बेसिक सिंटेक्स होता है। तो उसका Java में अगर हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं तो उससे पहले एक सिंटेक्स हमें देखना होगा, क्या सिंटेक्स होता है। जैसे कि Java एक object oriented programming language है, तो इसमें C++ भी एक object oriented programming language है, उसका सिंटेक्स प्रोग्रामिंग करने के लिए थोड़ा अलग है। बट Java में क्या होता है, कोई भी प्रोग्राम आप करोगे तो उसमें क्लास के अंदर ही प्रोग्राम करोगे। क्लास के अंदर, क्लास क्या है? कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, या कह सकते हैं collection of data members and member functions. तो हम इसमें सिंटेक्स में देखिए, सबसे पहले एक वर्ड यूज़ करेंगे क्लास, और क्लास का नाम, क्लास का जो ना आप नाम रखना चाहते हो, तो इसके लिए भी एक नोमेनक्लेचर है कि क्लास का नाम किससे स्टार्ट होगा किससे नहीं होगा, वो डिटेल में आप पढ़ सकते हैं। लेकिन थोड़ी थोड़ी चीज़ें मैं बता देता हूँ। क्लास जब भी आप एक बनाओगे तो क्लास का जो नाम रख रहे हो उसका पहला लेटर आप कैपिटल रखिए, ठीक है, कैपिटल ही रखना है। आप स्मॉल रखोगे तो कई सारे जो जैसे कई प्रोग्राम तो आपके रन हो जाएंगे, लेकिन क्या होता है कि जब बड़े लेवल पे प्रोग्राम करोगे, लंबा एक कोड हो जाएगा, तो वहाँ जाके दिक्कत आ जाती है। तो बेटर है कि शुरू से आपको ध्यान रखना है कि इन चीज़ों का, तो जो क्लास का नाम है वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। अब ये जैसे क्लास और क्लास का नाम लिख लिया, उसके बाद इसकी बॉडी स्टार्ट होगी। Then हम यहाँ पे लिखेंगे पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन और ब्रैकेट में स्ट्रिंग आर्ग्यूमेंट्स, ठीक है। अब इसमें ये चीज़ें क्या हैं, पब्लिक क्या है, पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर है, access specifier, public, public, private, protected, ये तीनों पढ़ा होगा C++ में। स्टैटिक क्या है, स्टैटिक ये बताता है कि जो हमारा वॉइड क्या है, सबसे पहले वॉइड है हमारा data type, int void, void मतलब कोई रिटर्न नहीं करता, वॉइड फ्लोट है ना, तो ये हमारा डेटा टाइप। अब यहाँ पे स्टैटिक लगा दिया, इसका मतलब ये है कि जो हम फंक्शन बना रहे हैं ये स्टैटिक फंक्शन है, है ना। ये फंक्शन जो बना रहे हैं मेन फंक्शन, ये फंक्शन का नाम है मेन, ये स्टैटिक हमने बना दिया यहाँ पे, ठीक है।
अब विद इन ब्रैकेट यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जब भी आप कोई फंक्शन बनाते हैं तो ब्रैकेट में हम पैरामीटर्स देते हैं, आर्गूमेंट्स देते हैं। तो यहाँ पे एक आर्गूमेंट दिया हमने जिसका नाम है ARGS। यहाँ आप नाम कुछ भी रख लो चलेगा, लेकिन जहाँ जिस भी बुक में देखोगे जो भी एग्जांपल ये ARGS ही लिखा मिलेगा, इससे कंफ्यूज नहीं होना कि ARGS ही लिखना है। आप ABCD कुछ भी लिख दो, यहाँ पे जो प्री डिफाइंड नहीं है वो सारा कुछ आप लिख सकते हो। A करके और ऐसे करके आप यहाँ पे ये क्या डिनोट करता है कि ये एरे है, तो एरे टाइप का एक हमने दे दिया यहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स। स्ट्रिंग क्या है, स्ट्रिंग भी हमारे डेटा टाइप है। तो ये हो गया सेकेंड लाइन जो मेन मेथड का है। अब कुछ चीज़ें जो हम प्रिंट करेंगे उसके लिए क्या करेंगे, system.out.println और with in bracket message double quotation के अंदर system.out, S capital है यहाँ पे, system.out.println, ln मतलब आप प्रिंट ln नहीं लिखोगे तब भी आपको प्रोग्राम रन होगा। ln का मतलब होता है न्यू लाइन, यानी कि एक से ज़्यादा लाइन आपको प्रिंट कर रहे हो तो बेटर है ln use करना, ताकि हर लाइन का जो आउटपुट है वो न्यू लाइन में प्रिंट होगा। ठीक है, तो ये बेसिक सिंटेक्स है हमारा जावा में कोडिंग करने का, प्रोग्राम लिखने का।